Hello everybody, welcome to Everest Coaching Institute. Today we will discuss class 6 science. नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं Electricity and Circuits, इसके सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले बेटा हमने इसमें पढ़ना है कि Electricity क्या होती है, व्हाट इज Electricity. तो अगर आपको Electricity का मीनिंग पूछ लिया जाता है पेपर में तो वो क्या है, the flow of electrical charges or electrons through a proper medium such as the wires we see in our homes is known as electricity. वो क्या कहता है कि जो इलेक्ट्रिकल चार्जेस हैं, इलेक्ट्रिकल चार्जेस का एक और नाम भी है जिसको हम इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। जो हमारे ये इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये अगर फ्लो करेंगे प्रॉपर मीडियम के थ्रू। अब प्रॉपर मीडियम क्या है, जैसे हम घरों में नॉर्मली देखते हैं हमारी जो Electricity वायर्स के साथ कनेक्ट होती है, वायर्स के थ्रू आती है, तो प्रॉपर मीडियम कौन सा होगा, वायर्स। तो जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स या इलेक्ट्रिकल चार्जेस जो हमारे एक प्रॉपर मीडियम या वायर्स के थ्रू जो हमारे घरों में आ रहा है उसको हम बोलते हैं Electricity. ठीक है। Power station provides the electricity that we use in our homes and factories. अगर आपको एमसीक्यू क्वेश्चन आ जाता है, वन मार्क क्वेश्चन आ जाता है, या अगर कोई आपसे वैसे पूछ सकता है जो हमारे घरों में, फैक्ट्रीज में, शॉप्स में, कॉम्प्लेक्स में, वहाँ पे जो Electricity आती है वो कहाँ से आती है, वो कहाँ से आती है, वो पावर स्टेशन से आती है। ठीक है। Electric current can be generated by a battery, generators, inverters, dry or electric cell or by converting other forms of energy. अब ये जो हमने बात की है, जो इलेक्ट्रिक करंट है जो वायर्स में फ्लो करता है, वो कहाँ से जनरेट कर सकते हो, वो आप बैटरी से जनरेट कर सकते हो, जनरेटर से आप जनरेट कर सकते हो। बैटरीज का आपने देखा ना, आप लोगों के घर में, सबके घरों में इन्वर्टर्स होंगे तो वो बैटरी पे ऑपरेट करते हैं। जनरेटर्स भी आप लोगों ने देखे होंगे, इन्वर्टर्स आ गए, या ड्राई और Electric Cells हो गए, या by converting other forms of energy. Other forms of energy क्या है, जैसे अब देखो सोलर पैनल लगा होता है, सोलर पैनल में क्या होता है कि वो जो सन एनर्जी है उसको वो कन्वर्ट करते हैं Electricity में, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, Electricity हमें प्रोवाइड करते हैं। या आपकी विंड, विंड मिल्स हैं, विंड मिल्स क्या कहेंगे, विंड एनर्जी को कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, जो हमारे को Electricity प्रोवाइड करते हैं। ठीक है। ऐसे ही आपकी वाटर है, वाटर एनर्जी से हमारी Electricity जनरेट होती है। तो ये डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ एनर्जी से होती है। अब ये जो इलेक्ट्रिक करंट है डिपेंड करेगा वो कितनी ज़्यादा पावर पे आपको आएगा, इंटेंसिटी पे आपका आएगा, वो डिपेंड करेगा जहाँ से आप जनरेट कर रहे हो। अब जैसे सेल्स हैं, सेल से थोड़ी जनरेट होगी और जो आपकी बैटरीज हैं उनसे ज़्यादा जनरेट होगी। ठीक है। इट डिपेंड्स फ्रॉम मोड, कौन से मोड से आप Electricity जनरेट कर रहे हो। ठीक है।
अब बारी आती है हमारी बेनिफिट्स की कि Electricity के क्या क्या फ़ायदे हैं। अभी देखो, अगर Electricity नहीं होगी तो आप रात को अपने घरों में एक दूसरे को आराम से देख सकते हो? No, it is only with the help of electricity. अगर Electricity हमारे पास ना होती, अगर इन्वेंशन Electricity की नहीं होती, तो हम जो है वो आ, रात के time after sunset it was very difficult to see, हम देख नहीं पाते, ठीक है ना। तो वो चीज़ें हमें देखने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें Electricity चाहिए। तो सनसेट के बाद में भी ड्यूरिंग मतलब नाइट, एट नाइट टाइम हम एक दूसरे को देख सकते हैं, चीज़ें इजीली हम लोग देख सकते हैं वो Electricity के कारण। नेक्स्ट है जो हमने पंप जनरेट करते हैं, उनके बहुत सारे यूजेस हैं, वो सारे जो पंप्स हैं वो Electricity के थ्रू ही यूज होते हैं। अब आपके घरों में देखो, आप लोग मोटर चलाते हो पानी भरने के लिए, तो वो जो मोटर चलाते हो वो किससे चलती है? वो आपकी Electricity से ही चलती है। देन आपके जो रेफ्रिजरेटर है, fan and other electrical appliances consume electricity. आपके घर में देखो, आपके घर में कितनी चीज़ें हैं, फैन चलाते हो, लाइट चलाते हो, ये आप एसी चलाते हो, कूलर चलाते हो, फैन वो आप गीजर्स चलाते हो, ये सारी चीज़ें जो आप चलाते हो, और भी बहुत सारी चीज़ें चलाते हो, मिक्सर ग्राइंडर चलाते हो, ये जो सारी चीज़ें चलाते हुए किसके किसकी हेल्प से चलते हैं? ये Electricity के कारण ही चल रहे हैं। देन कम्स हमने building houses, installing equipments and so on. हमने घर बनाना है, घरों में जब हम घर की कंस्ट्रक्शन करते हैं उसके बीच में सारी Electricity वायर्स का कनेक्शन होता है, ताकि घर में सारी जगह Electricity आपकी प्रॉपर सप्लाई हो और आपकी आप स्विच ऑन करो और आपकी बल्ब ग्लो हो या आपका फैन चले, whatever you want to operate. तो ये जो आपके कोई अपने इंस्टॉल इक्विपमेंट कोई अपने लगाना है तो वो सब जैसे एसी लगाना है, कुछ लगाना है, उन सारी चीज़ों के लिए क्या चाहिए आपको? Electricity. ठीक है, तो ये बात थी हमारी बेनिफिट्स ऑफ Electricity. अब आगे चलते हैं Electric Cell के। Electric Cell मैंने आपको बोला था ना, Electric Cell से हम Electricity जनरेट करते हैं, तो वो Electric Cell क्या है? Electric cell it is basically a source of electricity. Electric cell एक Electricity सप्लाई करता है ना, हमारे को सोर्स है उसका, वो है कि वो बहुत कम सप्लाई करेगा पर करता है। A cell is an electric power source that generates electricity through internal chemical reactions. अगर कोई आपसे सेल की डेफिनेशन पूछ ले, मीनिंग पूछ ले, तो उसमें आपने ये लिखना है कि एक ऐसा पावर सोर्स है, इलेक्ट्रिक पावर सोर्स है जो क्या करता है, अब उसके अंदर केमिकल रिएक्शंस होते हैं, केमिकल एनर्जी को वो कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ठीक है, और हमारे को Electricity जनरेट करके देता है। Chemical energy is converted into electrical energy inside the cell. Cell के अंदर होता है सारे काम, सेल के अंदर क्या होता है कि हमारी केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है।
और when the chemicals inside the cells run out, जब आपकी इसकी अंदर की जो केमिकल एनर्जी सारी आपकी एग्जॉस्ट हो जाती है, बर्न आउट हो जाती है, तो आपको सेल चेंज करना पड़ता है। आपने देखा होगा जब आफ्टर कंटिन्यूस यूसेज, काफ़ी ज़्यादा यूसेज के बाद में क्या होता है, आपके सेल जो है काम करना बंद कर देते हैं। आपके रिमोट में आपने सेल डाला हुआ है, टीवी रिमोट में आपने सेल डाला है और वो नहीं चल रहा, तो व्हाट यू विल डू, तो आप क्या करोगे, आप उस सेल को रिप्लेस करोगे, नया सेल लगाना पड़ेगा उसी भी जो उसके अंदर इन केमिकल्स जो थे वो सारे बर्न आउट हो चुके हैं, वो सारे एग्जॉस्ट हो चुके हैं, ठीक है। इस अब ये देखो, अब बात, अब बात आ रही है Electrical Cell के दो टर्मिनल्स होते हैं, जैसे आपको ये पिक में नजर आ रहे हैं, एक ये है और एक ये है, positive terminal and negative terminal. Two terminals होते हैं Electric Cell के, positive terminal and negative terminal. Positive terminal of one cell must be connected to the negative terminal of the other cell in order for the current to flow and the direction must be maintained. वो क्या कह रहा है कि एक अगर आपने सेल्स दो तीन सेल्स लगानी है, एक सेल का पॉजिटिव टर्मिनल जो है वो दूसरे सेल के नेगेटिव टर्मिनल में के साथ कनेक्ट होना चाहिए, ताकि पूरा उसमें फ्लो बनता रहे और वो आपकी ये डायरेक्शन पूरी मेंटेन करके रखनी है, ताकि उससे आपके क्या होता है, आपके सेल्स में केमिकल एनर्जी को इजीली वो कन्वर्ट कर देगा इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। ये चीज़ें आपने देखा होगा आपके फ़ोन रिमोट्स वगैरह में, आप जब सेल लगाते हो तो पॉजिटिव और नेगेटिव, आप एक से ज़्यादा सेल लगा रहे हो तो पॉजिटिव को नेगेटिव के साथ हम कनेक्ट करते हैं। अगर आपने नहीं ध्यान दिया हुआ होगा तो आज आप अपने रिमोट्स में ऑब्जर्व करना जहाँ पे आप एक से ज़्यादा सेल लगाते हो कि आपके पेरेंट्स ने उसके बीच में सेल कैसे इंसर्ट किए। पॉजिटिव के साथ वो नेगेटिव को अटैच करते हैं, तभी वो फ्लो पूरा होता है, ठीक है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं अब बताने लगी हूँ, इसको थोड़ा ध्यान से कर लेना। Charges flow from negative terminal to the positive positive terminal, negative, negative terminal से जाता है पॉजिटिव टर्मिनल में, ठीक है। एंड सेल के अंदर नेगेटिव से जाता है पॉजिटिव में सेल के अंदर, और जो बाहर है but the opposite occurs outside the cell. अब आप ये बोलोगे ऐसा क्यों? क्योंकि हमने पहले पढ़ा है बेटा इलेक्ट्रॉन्स के बारे में, जो नेगेटिव टर्मिनल्स, नेगेटिव टर्मिनल जो होता है वहाँ पे आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बहुत ज़्यादा होते हैं, तो ऑब्वियसली जब आपने एनर्जी जनरेट करनी है तो ज़्यादा से चीज़ कम में जाएगी, पॉजिटिव में कम होते हैं और नेगेटिव में ज़्यादा होते हैं, तो पहले ये ज़्यादा वाले जाएँगे कम में फ्लो करेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इनसाइड द सेल होता है जो हमें नज़र नहीं आती, पर ये होती है ऐसे, ये फ्लो ऐसे ही चलता है, नेगेटिव से पॉजिटिव में जाता है फिर उसके बाद में आता है, ऐसे, ऐसे चलता है, ठीक है। और जो सेल के बाहर जो हम कर देखते हैं वो क्या होता है कि वो ऑपोजिट चलता है, ऑपोजिट मीन्स पॉजिटिव से नेगेटिव में जाता है, ये चीज़ को ध्यान रखना, इसके ऊपर क्वेश्चन भी आपको कभी आ जाता है, ठीक है। So this is all about today's video. If you find any difficulty, you are most welcome to give your feedback in the comment box. Thanks for watching.